बाहरी एल जी विनय कुमार सक्सेना जी लगातार दिल्ली की जनता को, दिल्ली को बदनाम करने की कोशिश में लगे हुए हैं। पहले उन्होंने बोला इसी बीती जून में कि दिल्ली के लोगों में सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस नहीं है। कल उन्होंने दिल्ली की जनता का दिल्ली की जनता को मुफ्तखोर कह के दिल्ली की जनता का अपमान किया। तो सबसे पहले मैं इन भारी एल जी विनय कुमार सक्सेना जी को बताना चाहती हूं कि दिल्ली के लोग बेहद मेहनती लोग हैं। Delhi one of the highest tax collection करता है। बीते वर्ष जो financial year thirty first March twenty twenty three को एंड हुआ, उसमें भी दिल्ली की जनता ने एक पॉइंट सात आठ लाख करोड़ टैक्स इकट्ठा किया। दिल्ली की जनता ने दिल्ली में एक चीज और बताती हूं आपको, इतना हाईएस्ट टैक्स देने के बाद भी केंद्र सरकार का जो केंद्र सरकार से जो हिस्सा दिल्ली की जनता को मिलता है वो मात्र तीन सौ पच्चीस करोड़ है। यही नहीं, जो फाइनेंस कमीशन के हिसाब से प्रति व्यक्ति चार सौ पचासी रुपीस सिविक बॉडीज को मिलना चाहिए, उसमें भी केंद्र सरकार दिल्ली के लोगों की बिल्कुल सहायता नहीं करती और एक रुपया भी नहीं देती। फिर भी दिल्ली में एक ईमानदार सरकार है। यही दिक्कत है उनको कि हमारी उनसे सांठगांठ नहीं होती भाजपा से। दिल्ली में एक ईमानदार सरकार है जो दिल्ली के लोगों से कलेक्ट किए गए टैक्स का पैसा दिल्ली के लोगों पर ही वापस खर्चती है और उन्हें सुविधाएं देती है। साथ ही साथियों, अगर उनको इतनी दिक्कत है, अगर उनको लगता है ये मुफ्तखोरी है कि दिल्ली के जनता का पैसा एक ईमानदार सरकार दिल्ली की जनता पर ही खर्चती है, तो उनको अपनी तीन से चार हजार यूनिट जो मुफ्त बिजली दिल्ली के टैक्स पेयर से मिलती है, जिस राजनिवास बंगले में वो रहते हैं मुफ्त में, जो मुफ्त की गाड़ी, जो मुफ्त का तेल, जो मुफ्त की बिजनेस क्लास एयर ट्रैवल उनको दिल्ली के लोगों से मिलती है, जो घर में नौकर चाकर हैं उनके, वो दिल्ली की जनता के पैसों से उनको मिलते हैं, जो उनका सपोर्ट स्टाफ है, पी ए तक है, उनकी सैलरी भी दिल्ली की जनता देती है। अगर उनको इतना इस बात से दिक्कत है तो उनको सबसे पहले ये छोड़ देना चाहिए, ये सारी सुविधाएं छोड़ देनी चाहिए जो उनको दिल्ली की जनता के लोगों के पैसे से मिल रही है, और दिल्ली भी छोड़ देनी चाहिए। क्या केंद्र सरकार ने उनको इसलिए बिठा रखा है कि वो कि वो दिल्ली की जनता के पैसे से सुविधाएं भुगते और साथ में दिल्ली के लोगों का काम लगातार रोके? उन्होंने योग योगा क्लासेस रोक दी दिल्ली के लोगों की, एक awareness programme red light on गाड़ी ऑफ ये तक रोक दिया दिल्ली के लोगों का। उन्होंने दिल्ली की जो टीचर्स एक्सपोजर के लिए ट्रेनिंग के लिए सिंगापुर जा रही थी वो तक रोक दी दिल्ली के लोगों की। तो क्या उनका काम सिर्फ ये है कि दिल्ली में बैठ के दिल्ली की जनता का काम रोकेंगे और दिल्ली के लोगों का ही अपमान करेंगे? उनको सार्वजनिक तौर पे इस बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए और ये बयान को विड्रॉ करना चाहिए। जय हिंद।